I did के अश्हाव रेकमषभ कम टु माइय योटुब 香 सिर्फली को चैनल इटि ट इट इस्ट में हम डिस्कस करेंगे मुझ मैं श्॓टट क西 को टूल पार के लिए किस तरह से यूज क्या सकता है फ्रेंड एक्षब टूलबार के किसरा से यूज करता है आज की वीडियो में हम इस चीज को डिसकस करते हैं यहां पर मेरे बास Shortcut Keys मौझूत है यहां पर इनकी description मौझूत है कि नैजिते हैं कि shortcut Keys के मदद से टूल पार किस तरह से जो तूल पार के लिए Shortcut Keys को किस तरह से यूज के जाता है यहां पर लिखा है move through options in our menus or drop down list आप move करना चाहते हैं option के जरीए से menu में या drop down list में तो इसके लिए आपको arrows की का use करना पड़ता है यहां पर है select the next and previous toolbar next और previous यानी पिछले और next आने वाले टूल पार को select करने के लिए control plus tab का button press किया जाता है या फिर control plus shift plus t का button press किया जाता है perform the action assigned to a button perform उस action को perform करना जो button को assign किया गया इसके लिए enter करें when a button is select जब button selected हो और enter करें button को select करने के बाद enter करें तो वो button जो भी इस button को आप जिसको button को select करेंगे जिस पर इस पर select करने के बाद उसको enter करेंगे तो उस button को जो काम assign किया गया होगा वो perform करेंगा उसके बाद है enter text in our text box text box में text को enter करने के लिए enter करें जब आप text box को select किया होता है तो उसके अंदर enter करें तो select करने के बाद text box को तो आपको वहां पर text इंटर कर सकेंगे menu को open करने के लिए उस menu को menu जब toolbar पर मुझूद हो menu को enter करें जब menu toolbar पर मुझूद हो तो इंटर का बटन प्रेस करें इस तरह से आप menu को open कर सकते हैं make a menu bar active एक menu bar को active बनाने के लिए f10 का बटन प्रेस किया जाता है select the next और previous button और menu on the toolbar प्रीविस बटन को या next button को या menu को toolbar पर इस लेक्ट नेक्स्ट या previous बटन को या menu को toolbar में select करने के लिए tab का बटन प्रेस करें या फिर shift प्लस tab का बटन प्रेस करें when a toolbar ठीक है उसके बाद यहां पर है keys for working with document outline outline document outline के लिए keys working किस्टा करती है यहां पे है expand text under a heading text को heading के under करने के लिए alt plus shift plus plus का बटन प्रेस किया जाता है उसके बाद है call collapse a text under a heading इसके लिए आपको alt plus shift plus minus का बटन प्रेस करना प्रेस करना पड़ता है expand or collapse all text or heading all text or heading को expand करने के लिए या collapse करने के लिए alt plus shift plus a का बटन प्रेस किया जाता है show all headings with the heading one style जो heading one style होता है जब भी हम MS word को open करते हैं और जब home के tab पर style का option आता है वहां पर heading one two sub heading heading तुम हैडिंग लिखे होती है वहां पर अगर हम show all headings तुम हेडिंग को style one के साथ हम शो करवाना जाते हैं तो alt plus shift plus i का बटन प्रेस किया जाता है अगर हम चाहते हैं कि show the first line of body text और all body text first line of body text और all body text को show करने के लिए alt plus shift plus i का बटन प्रेस किया जाता है एक paragraph को promote करने के लिए alt plus shift plus left arrow का बटन प्रेस किया जाता है show all heading up to heading n alt plus shift plus n का बटन इसके लिए प्रेस किया जाता है demote a paragraph एक paragraph को demote करने के लिए alt plus shift plus right का बटन प्रेस किया जाता है उसके बाद फ्रेंज यहां पे है Move Selected Paragraph Up जो Selected Paragraph होता है उसको अप में Move करवाने के लिए Alt Plus Shift Plus A T का बटन प्रेस किया जाता है उसके बाद है Move Selected Paragraph Down Selected Paragraph को Down में Move करवाने के लिए Alt Plus Shift Plus A T और यह इस तरह से Formatting का बटन होना चाहिए यहां पर भी यहां पर भी इस तरह से Formatting प्रेस किया जाता है और यह Move करता है Demote to Body Text Body Text को Demote करने के लिए Ctrl Plus Shift Plus N का बटन प्रेस किया जाता है तो Friends इन वाम Shortcut Keys को ही को अपनी MS Word को Open करके वहां पर Practically आप इनको Perform करेंगे तो आपको बहतरी इन तरीके से इन Shortcut Keys को यूज़ करना आ जाएगा मैंने आपको इन Shortcut Keys के बारे में बता दिया है And then मैंने आपको यहां पर यह भी बता दिया है कि आप इन Shortcut Keys को कि इन डिस्क्रिप्शन क्या है किसलिए इनको यूज़ कर सकते हैं अब आप इनको प्रैक्टिकली परफॉर्म करके देखेंगे तो आपको बहतरी इन तरीके से उनको यूज़ करना आ जाएगा Friends, यहां पर हम नेक्स्ट वीडियो में इन तमाम को डिस्क्स करेंगे With Fields के साथ किस तरह से वर्किंग की जा सकती है Shortcut Keys में और Friends, हम इसको अभी डिसक्स करते हैं कि यहां पर है Allist Num Field Allist Num Field के लिए Alt प्लस Ctrl प्लस L का बटन प्रेस किया जाता है उसके बाद है Switch Between All Field Codes and Their Results Alt Field के Codes और इनके Results के Between स्विच करने के लिए Alt प्लस F9 का बटन प्रेस किया जाता है A.R.Date Field के लिए Alt प्लस Shift प्लस D का बटन प्रेस किया जाता है Run GoTo the Button on Macro Button from the Field and Display the Field Results GoTo के बटन को Run करने के लिए Macro Button पर From Fields that Display the Field Results के लिए Alt प्लस Shift प्लस F9 का बटन प्रेस किया जाता है A.Page Field के लिए Alt प्लस Shift प्लस P का बटन प्रेस किया जाता है A.Time Field के लिए Alt प्लस Shift प्लस T का बटन प्रेस किया जाता है Lock Up Field के लिए Ctrl plus F11 का बटन प्रेस किया जाता है An empty field के लिए Ctrl plus F9 प्रेस किया जाता है Unlock a field एक field को unlock करने के लिए Ctrl plus Shift plus F11 का बटन प्रेस किया जाता है Unlink a field एक field को Unlink करने के लिए Ctrl plus Shift plus F9 का बटन प्रेस किया जाता है गो टू दा नेक्स्ट फिल्ड के लिए F11 का बटन प्रेस किया जाता है अपडेट दा सेलेक्टिड फिल्ड को के लिए F9 का बटन प्रेस किया जाता है प्रीफिस फिल्ड में जाने के लिए Shift प्लस F11 का बटन प्रेस किया जाता है और एक फील्ड के कोड्स और इसके रिजल्ट के बिट्वीन स्विच करने के लिए Shift प्लास F9 का प्लास किया जाता है तो करें दिए तो हमारी आज की इंफर्मेटिव वीडियो हमारी नेक्स वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकॉन पर लिक जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के दवाँ नोटिफिकेशन आपको प्रोटर मिलते रहें